राम में आस्था तमाम राम भक्तों की है और राम भक्ति भी लोग अलग अलग तरीकों से करते हैं। इस वक्त हम जहां मौजूद हैं वहां 86 वर्षीय Mukhtar Singh ने 12 लाख बार राम के नाम को कॉपी में उकेरा है, खुद से लिखा है। गांधी के अनुयायी हैं और यहां देख सकते हैं इन्होंने गांधी कैप भी पहना हुआ है। ये राम भक्ति में लीन तो हैं लेकिन इनका अंदाज अपना अलग है। इनसे सीधे बातचीत करते हैं। ये तमाम जो आप पुस्तक देख रहे हैं इसमें सब में इन्होंने मंत्र लिखा हुआ है और इसके अलावा राम का नाम लिखा हुआ है। 12 लाख बार अभी तक ये लिख चुके हैं। ये आपको सामने से दिखाएं, अपने हैंडराइटिंग में इन्होंने लिखा है। ये तमाम जो है कॉपियां राम के नाम से भर गई हैं और राम में अपार भक्ति इनकी भी है। इनसे सीधे बातचीत करते हैं। मुख्तियार जी, ये कब से आप लिख रहे हैं और कितने बार अभी तक आपने लिखा है? क्या लिखते हैं इस कॉपी में?
इसमें हमें सातवां महीना का, अक्टूबर के सातवां महीना में, बीस साल में, सन 2020 में, सातवां महीना में हमको दिल में आया कि अब काम धाम तो कुछ है नहीं, तो क्या है नहीं, जो शेष जीवन जो बुढ़ापा मिला है इसको अपने जीवन के लिए, अपने फायदा के लिए, अपने हित में प्रभु के शरण में चले जाएं।
हाँ। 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 हाँ।
क्या है नहीं, बापू के जब साथे हैं तो बापू भी राम के भक्त थे, कृष्ण के भक्त थे, बगल में गीता लिए हैं, मुंह में राम राम कहते हैं।
हम्म।
हम राम राम के प्रति हमको समर्पण हो गया और तब से हम सामाजिक काम में, पुण्य के काम में, धर्म के काम में,
हम्म। नहीं, ये मंत्र क्या लिखते हैं इसमें जो लिखते हैं वो क्या लिखते हैं?
उसमें राधे श्याम गौरी शंकर सीताराम जी, ये तो एक हजार लिखना ही है।
एक हजार रो, हर रोज।
हाँ, रोज एक बार हनुमान चालीसा पूरा लिखना है, पांच गो गायत्री मंत्र रोज लिखना है।
हम्म। हाँ।
गीता का अनुवाद सातों अध्याय कर चुके हैं, आपका ये आठों अध्याय रामायण भी पूरा लिख चुके हैं, सब रखा हुआ है इसमें, रोज लिखते हैं।
हाँ। हाँ। कितने घंटे लिखते हैं आप?
है?
कितने घंटे लिखते हैं दिन भर में? कितना घंटा लिखते हैं
आ, अब समझिए कि कम से कम ढाई तीन हजार तो लिखिए देते हैं। एक हजार तो ये हो गया, और दस और गीता का, कल्याण का, साधना का, अखंड ज्योति का पत्रिका आता है, उसमें के खास और गांधी जी का निचोड़ चुन चुन के ज्ञानवर्धक बातें भी लिखता हूँ।
एक दिन में? हाँ। हम्म। नहीं तो दिन भर में कब कब आप सुबह उठते हैं और ये कब?
हम पांच बजे उठ जाते हैं।
अच्छा, ठीक है।
पांच बजे उठने के बाद, फ्रेश होने के बाद हम भगवान का भजन, थोड़ा भजन कर लेते हैं।
हाँ। हाँ।
भजन करने के बाद आश्रम में भ्रमण करते हैं, दो हजार कदम चल लेते हैं।
हाँ। हाँ।
भीतर में ठंडा है तो भीतर में, नहीं तो बाहर से निकल भीतर तक।
हाँ। हाँ। हाँ।
इसके बाद बैठ जाते हैं सात बजे।
हाँ।
एक घंटा में हम हनुमान चालीसा और ये राम राम और पांचों गायत्री में लिख देते हैं डेली।
हाँ। हम्म।
आज भी लिखे हैं
और पूरा क्या लिखते हैं लाइन? गौरी शंकर सीताराम।
सीताराम, राधे श्याम गौरी शंकर सीताराम।
तो सबका नाम, उसका मैसेज जो है, मतलब सब में यही राम ही निहित है।
हाँ, सब सब तो एक ही है।
हम्म।
हरि अनंत हरि कथा अनंता, गा वही गुण ही बहु विधि से संता। त्रेता में राम है तो द्वापर में कृष्ण है।
अच्छा, गांधी जी भी राम में आस्था रखते थे।
खूब की गोली लग रही है, हे राम हाय राम कह रहे हैं। इतना बड़ा प्रतापी पुरुष देश से पैदा नहीं लिया। इतिहास में हम खोज के मर गए।
हम्म।
इतना वीर पुरुष, इतना चालाक आदमी, इतना कलेजा वाला आदमी इतिहास में।
हम्म। ये जो मंदिर, मंदिर जो अभी 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा हो रहा रामलला का, उसमें जो है आपको आमंत्रण मिला है या फिर यहीं से आप राम में मन लगाए हुए हैं?
देखिए, आमंत्रण भगवान की इच्छा होगी ना तो आप, आप, आप जैसे लोग आज, आज तक के पत्रिका ना पे ना, आज तक के न है, आज तक सुधीर जी का संस्था है।
हम्म। ठीक है, हाँ।
बाप रे बाप, आप आ गए हैं तो हमको तो लगता है कि रोज रास्ता खुलिए जाएगा।
हम्म।
इतना प्यार से हम गांधी जी को के रास्ते पर चलते हुए राम नाम लिख रहे हैं, हनुमान चालीसा लिख रहे हैं।
माने गांधी जी के रास्ते पे चल के आप अयोध्या तक भी पहुंच जाएंगे, ऐसा लग रहा है।
हो सकता है कि मालिक की कृपा होगी तो हम पहुंच जाएंगे, और नहीं कृपा होगी तो हमारे माथा पर भानु जी शिव भोले बाबा का मंदिर बनाए, बाबा के मंदिर के बगल पूरा पोथी बांध के रख देंगे, गोर लाग लेंगे।
क्या संदेश देना चाहते हैं राम के लिए, यहाँ आम लोगों के लिए कि राम?
हम संदेश देना चाहते हैं कि आम लोगों के लिए ही हम संदेश देना चाहते हैं कि आजादी के बाद पहला दिन है,
हम्म।
ऐसा दिन आया है कि पूरा देश हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, बापू के चार भाई, ए, मोदी के चार भाई, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, मोदी के चार काम और धर्म काम मोक्ष, सबके जीवन में जीवन की तमाम मूलभूत सुविधा उपलब्ध हो जाए, हर आदमी भाई भाई के, हाँ यही चाहते हैं।
हम्म। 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 तभी राम की प्राप्ति होगी। तो सब संसाधन जो है सबको उपलब्ध हो, यही जो है राम के प्रति सच्ची आस्था होगी और तभी जो है आम लोगों को मोक्ष मिल सकता है। उनके पुत्र भानु प्रताप हमारे साथ हैं। भानु जी कब से लिख रहे हैं और राम में इनकी जबरदस्त आस्था है?
ये ये 2020 के कागज से लिखना चालू किए और तब से इनको देखे कि ये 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 प्रतिदिन सुबह में बारह लाख कुछ वो लिखे हैं, पांच हजार लिखे हैं, हनुमान चालीसा, गायत्री मंत्र भी लिखे, ये लगातार लिखते रहते हैं।
हम्म। 12 लाख बार लिख चुके। हम्म।
लेखन इनका कार्य हो गया है, दैनिक कार्यों में शामिल हो गया है।
और सद्भाव में भी विश्वास रखते हैं।
हाँ, और ये सद्भाव में भी, में भी विश्वास रखते हैं और प्रतिदिन इन, इनका लेखक है। और ये जो राम मंदिर बन रही है उसमें इनका अपना अपना अटूट विश्वास है, उसी को लेकर ये संकल्प लेकर लिखते आ रहे हैं और आगे भी लिखते रहेंगे इसी तरह से।
हम्म। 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 ठीक है, धन्यवाद। तो राम मंदिर जो है बन रहा है, 12 लाख इन्होंने लिखा है और ये कह रहे हैं कि जब से जो है ये बड़ा दिन आया है तो इनका संकल्प था कि तब तक लिखेंगे जब तक कि डेट का अनाउंसमेंट नहीं होता है, राम मंदिर में राम लला की स्थापना नहीं होती है, तब से ये लगातार लिख रहे हैं।
बारह लाख वाला पॉइंट को।
लेकिन इस मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के बाद भी ये सिलसिला जारी रहेगा और राम में आस्था रखने की बात ये कहते हैं। साथ ही साथ ये भी कहते हैं कि जीवन के अर्थ को समझिए और सब संसाधन जब सबको उपलब्ध हो जाएगा तभी जो है वही राम के लिए अस, जो है असलियत में आस्था होगी और आपस में प्रेम सद्भाव रखना ही ये भी एक सच्चा सद्भाव राम के प्रति होगा, ये इनका साफ तौर से कहना है। कैमरामैन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, रांची, आज तक।